नमस्कार, हमारे चैनल पर एक बार फिर आपका स्वागत है जैसे कि हमने हमारी पिछली वीडियो में आपको कुछ ऐसी पुराचीन काल की खटनाओं और उनसे जुड़े किस्से और कहानियों के बारे में बताया आज भी हम उसी वीडियो को आगे जारी करते हुए कुछ और ऐसी हैरत तंगेस कहानियां बताएंगे हमारे धार्मिक स्थलों से जुड़ी हुई जिन पर शायद ही आपको यकीन हो तो आईए वीडियो शुरू करते हैं और बताते हैं इस बार की सबसे पहली कहानी देशपर में भगवान शिफ के कई करिश्माई मंदर मौझूद है लेकिन आंध्रप्रदेश के कुर्णूल में मौझूद यंगती मंदर उनमें बेहत खास है ऐसी कहानी प्रचलित है कि वहां मौझूद पत्थर के नंदी बैल का आकार साल दर साल बढ़ता जा रहा है प्रशासन को वहां मौझूद एक खंबे को भी हटाना पड़ा वहां रहने वाले लोगों के मुताबिक पहले वो नंदी बैल की परिकर्मा करते थे लेकिन बढ़ते आकार के कारण अब वो संभव नहीं है शिव भक्त कोब्रा तामिल नाड़ू के येपरु मनलूर स्थित शिव मंदर में एक ऐसा करिश्मा देखने को मिला जिसने सभी को चौंका दिया साल 2010 में रोजाना की आरती के दौरान मंदर में मौजूद पुजारी ने देखा कि एक कोब्रा अपने मुझ से पेड से पत्ती तोड़ कर शिवलिंग पर चड़ा रहा है ऐसा उसने एक नहीं दो तीन बार किया इसके बाद ये किस्सा आम लोगों के बीच बेहत चर्चित हुआ मंदर का सात्वा दर्वाजा तामिल नाडु में मौजूद प्राचीन मंदर अनंत पद्यनाब स्वामी को लेकर कई कहानिया प्रचलित है वहाँ एक रहस्य में बड़ा दर्वाजा मौजूद है और ऐसी मान्यता है कि सिद्ध सादू ही गरुड मंत्र के जरिये इसे खोल सकता है खेर इस दर्वाजे के पीछे का सच क्या है ये किसी को नहीं मालूम है कुछ लोगों के मुताबक दर्वाजे के पीछे से अरब सागर की आवाज सुनाई देती है जबकि कई लोगों का मानना है कि वो आवाज वहां मौजूद सांपो की है तो आज की इस वीडियो में इतना ही हम आपसे जल्द मिलेंगे कुछ और नई खबरों और ऐसी ही रहस्यमई कहानियों के साथ तब तक के लिए देखते रहे हमारा चैनल और अगर आप नए है तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल न भूलिए हम जल्द मिलेंगे